इन महिलाओं में गृहिणी भी हैं, शिक्षिकाएँ भी, छात्राएँ भी और कारीगर भी। ये सभी दुनिया के सबसे बड़े वर्षावन यानी अमेजन की स्वयंसेवी दमकल कर्मी हैं। इन मूल निवासी महिलाओं में से ज्यादातर कई बार परिवार का काम छोड़कर जंगल की आग से निपटने आती हैं, लेकिन ये काम आसान नहीं है।
Meu marido foi contra disso, até queria me separar de mim.
मेरे पति इसके खिलाफ थे। वो तो मुझे छोड़ना चाहते थे। उन्होंने कहा कि वो मुझसे अलग होना चाहते हैं क्योंकि वो इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहे थे कि मैं इस समूह का हिस्सा बनूं।
Ele queria separar de mim, não se conforma que eu estou nesse grupo, entende? Porque diz que mulher é para ficar dentro de casa, cuidar só dos meninos e da cozinha.
उनका मानना था कि महिलाओं को घर पर रहना चाहिए। मैंने उनसे कहा, वो दिन गए जब महिलाएँ रसोई में रहती थी और बच्चों की देखरेख करती थी।
Se meu filho já passou o tempo da mulher ficar na cozinha e cuidar dos meninos.
अब मर्द ये काम कर सकते हैं।
Também homem tem direito de cuidar dos meninos.
द अपीनाजे गार्डियंस में 43 महिलाएँ हैं जिन्होंने जंगल में आग की बढ़ती घटनाओं से निपटने के लिए अपनी fire brigade बना ली है। उन्हें Brazil के पर्यावरण और अक्षय ऊर्जा संस्थान ने ट्रेनिंग और प्रमाण पत्र दिया है। इसमें नियंत्रित आग में प्रैक्टिस भी शामिल है, जो खतरनाक और कठिन काम है।
É muito quente.
ये बहुत गर्म होती है।
A gente veste essa roupa, é muito calor, a gente fica cansado logo, porque é pesado, a gente pega equipamento.
हम ये कपड़े पहनते हैं और बहुत जल्दी थक जाते हैं क्योंकि ये भारी होते हैं।
Amazon में आग का मौसम जुलाई में शुरू होता है। इस समय जंगल सबसे सूखे होते हैं और लपटें तेजी से फैल सकती हैं। Apinajé लोग जानते हैं कि ज्यादातर बार आग कैसे शुरू होती है।
Na redor é, da, da reserva tem muita fazenda, então tem muita invasão, né?
हमारी ज़मीन के आसपास बहुत सारे खेत हैं और बहुत सारे लोग हमारी ज़मीन में शिकार और मछलियों के लिए घुस आते हैं।
Caçador, né? De pescador, então na época de, de queimar o pasto, de o pasto foi usado, tem mais capina, então os fazendeiros tocam na fazenda, ao mesmo tempo passa para a área indígena.
किसान आग लगाकर पशुओं के चरागाह के लिए और जगह बना लेते हैं। वो आग लगाते हैं और फिर ये उनके खेतों से मूल निवासियों के इलाके तक फैल जाती है।
Apinajé मूल निवासियों की भूमि ब्राजीली राज्य तोकांचीस में पड़ती है। सैन्य तानाशाही के दौर में 1964 से 1985 के बीच इस इलाके में दूसरे इलाकों से बड़ी संख्या में लोग आए। इससे भूमि विवाद बढ़े।
Como foi chegando mais branco, índio, que ia
जब ज़्यादा गोरे लोग आए तो उन्होंने नगरपालिका से ज़मीनें खरीदनी शुरू कर दीं।
é, comprando do município, foi indo.
जब हमें ये समझ आया कि वे हमारे इलाके पर कब्जा कर रहे हैं तो हमने मूल निवासी लोगों के संगठन से सीमा निर्धारण के लिए सर्वे करने को कहा।
Aí quando a gente viu que estava tomando o território do, do nosso, começamos a pedir a demarcação para a FUNAI.
हमें अपनी ज़मीन का एक हिस्सा वापस मिला, लेकिन हमारी वो पूरी जगह नहीं मिली जहां हमारे पूर्वज रहा करते थे।
Conseguimos um pedaço. Né? Não foi por onde era o limite dos, dos antepassados.
Apinajé लोगों के लिए ये जमीन पवित्र है। यहाँ के लोग कारीगरी, भवन निर्माण और दवाओं के लिए जड़ी बूटियों तक हर जरूरत के लिए जंगलों पर निर्भर हैं। Amazon वर्षावन कई जानवरों का बसेरा भी है और पानी का अहम स्रोत भी। इन महिलाओं को अपनी ट्रेनिंग पूरी करने के लिए बहुत सी कठिनाइयाँ झेलनी पड़ी और बहुत सी चुनौतियों को उन्होंने पार किया।
É uma coisa que não tem como nem a palavra explicar, né?
ये ऐसा है जिसे बयां नहीं किया जा सकता।
De, de tanta, tanta emoção que a gente de ver, né?
ये भावुक बात है। वो समुदाय का प्रतिनिधित्व करती हैं।
Porque as meninas gera, representa a própria a comunidade, né?
उन्होंने बहुत मेहनत की है। किसी महिला के लिए घर छोड़ना आसान नहीं है।
Então todo o esforço que, que ela esteve, né? Que, que conseguiu, não é fácil uma mulher sair da sua casa.
ये बहुत मुश्किल काम है। वो योद्धा हैं।
É, é difícil demais.
और मेरा मानना है कि वो कुछ भी कर सकती हैं।
Elas são guerreiras, né? E elas, elas podem tudo.
Estamos aí engateando, né, nesse projeto, mas a gente te, busca é, uma melhoria para o nosso futuro, né, para nossas crianças, porque como nossos ancestrais fizeram, né, lutaram para que hoje tenhamos um território.
हम प्रोजेक्ट में अब भी धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन हम अपने बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए लड़ रहे हैं, वैसे ही जैसे हमारे पूर्वज लड़े थे। उन्होंने लड़ाई की ताकि हमें ये इलाका मिल सके। आज भावी पीढ़ियों के लिए इसकी रक्षा क्यों न की जाए ताकि हम भी इसको उन्हें सौंप सकें।
Então, por que não cuidar do nosso território hoje para nossas é, futuras gerações, né, como uma herança também?
आग बुझाने के काम के लिए अभी इन्हें कोई वेतन नहीं मिलता है। हालाँकि इन्हें आशा है कि भविष्य में इसमें बदलाव होगा, लेकिन एक चीज साफ है कि वो हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठना चाहती।
Eu vou continuar até o fim. Eu não posso deixar isso acabar, não, porque está acabando.
मैं आखिरी दम तक कोशिश करूँगी। मैं जंगलों को बर्बाद नहीं होने दे सकती। ये खत्म हो रहे हैं और इसका मुझे बहुत दुख होता है।
Está me doendo por dentro. Eu não posso fazer muita coisa, mas qualquer coisa eu posso fazer.
मैं भले ही ज्यादा कुछ न कर सकूँ, लेकिन जो ताकत मैं इन महिलाओं से पाती हूँ, उसकी मदद से छोटा सा सहयोग तो दे ही सकती हूँ।
Junto com essas mulherzadas que estão dando força, né?
हम आगे बढ़ते रहेंगे, लड़ाई जारी रखेंगे और आग बुझाते रहेंगे।
Nós vamos continuar essa jornada mesmo. Lutando, apagando, indo em frente.
Amazon में रहने वाले लोग जानते हैं कि ये जंगल कितना जरूरी है, उनके लिए भी और पर्यावरण के लिए भी।